और उत्तराखंड में बीते 24 घंटे में करीब उनतालीस संक्रमित मामले सामने आए हैं, तो वहीं एक मरीज की मौत हो गई, जबकि 32 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेज दिया गया है। इसी बीच कोरोना सक्रिय मामलों की संख्या घटकर छह सौ अट्ठानवे पहुंच गई है। और इसी बीच स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए बुलेटिन के अनुसार शुक्रवार को करीब इक्कीस हजार छह सौ सैंतीस सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। तो वहीं दो जिलों में यानी कि अल्मोड़ा और चमोली में एक भी संक्रमित मरीज सामने नहीं आया है। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या आपको बता दें कि करीब तीन लाख इकतालीस हजार चार सौ एक हो गई है और इनमें से तीन लाख सत्ताईस हजार तीन सौ छियालीस लोग ठीक होकर घर वापस लौट चुके हैं। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल सात हजार तीन सौ पचपन लोगों की जान भी जा चुकी है। और केंद्र से कोविड वैक्सीन आपूर्ति बढ़ने से राज्य को थोड़ी राहत मिली है। ऐसे में शुक्रवार को डेढ़ लाख कोविशील्ड वैक्सीन की डोज उत्तराखंड को मिली है, जबकि इकहत्तर हजार वैक्सीन की डोज शनिवार को पहुंच जाएगी। वैक्सीन मिलने से टीकाकरण में तेजी आएगी और इसी के साथ ही राज्य प्रतिरक्षण अधिकारी डॉक्टर कुलदीप सिंह मर्तोलिया ने बताया है कि शुक्रवार को केंद्र से डेढ़ लाख कोविशील्ड वैक्सीन की डोज मिली है। इसी बीच शनिवार को इकहत्तर हजार डोज और राज्य को मिल जाएंगी। इसके बाद वैक्सीन की खेप प्राप्त होते ही जिलों को आगे भेज दी जाएंगी। साथ ही आपको बता दें, इससे अब लोगों को वैक्सीन की पहली और दूसरी डोज के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा। केंद्र की ओर से नियमित रूप से वैक्सीन उपलब्ध कराई जा रही है और साथ ही उन्होंने लोगों से आह्वान किया है कि बारी आने पर ही वैक्सीन अवश्य लगवाएं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार शुक्रवार को पूरे प्रदेश में 644 केंद्रों पर करीब उनसठ हजार नौ सौ बयालीस लोगों को टीका लगाया गया। और उत्तराखंड घूमने आने वाले पर्यटक अभी भी फर्जी कोरोना रिपोर्ट लेने से बाज नहीं आ रहे। ऐसे में 60 लोगों को फर्जी कोरोना रिपोर्ट के साथ पकड़ा गया है। साथ ही उन्हें यह भी चेतावनी दी गई कि मौके पर जांच कराकर आगे भेजा गया। उधर पुलिस और स्वास्थ्य विभाग कानूनी पेच से बचने के लिए ज्यादा मुकदमे कराने से बच रही है और ऐसे में अभी इस पूरे मामले में एक ही दिन में 4 लोगों पर झूठी रिपोर्ट का मुकदमा दर्ज किया गया है। बता दें, देहरादून के आशारोड़ी चेक पोस्ट पर कोरोना जांच के नोडल अधिकारी डॉक्टर ए क्यू अंसारी ने बताया है कि अब कई लोग मोबाइल में फर्जी रिपोर्ट लेकर आ रहे हैं। ऐसे में हार्ड कॉपी नहीं ला रहे, लेकिन फिर भी बार कोड से जांच की गई तो रिपोर्ट फर्जी निकली। लोगों को लगता है कि मोबाइल में टीम जांच नहीं करेगी, जबकि ऐसा नहीं है। ऐसे में लोगों की दोबारा से जांच कराई गई और रिपोर्ट कब्जे में ले ली गई है। लगातार इस तरह की जांच की जाती रहेगी और लोगों को समझना चाहिए कि वो कोरोना की फर्जी रिपोर्ट ना लाएं। इससे उनकी बदनामी तो होती ही है, लेकिन पुलिस की कार्रवाई में भी वो फंस सकते हैं। और साइबर ठग यानी घर बैठे ऑनलाइन माध्यम से हमारे और आपके बैंक खातों और जेब खाली करने के महारथी मास्टरमाइंडों के तार हिंदुस्तान तक नहीं जुड़े हैं। बता दें कि इन ठगों का बेहद ही घना सर्कल है और ये फिर जटिल नेटवर्क विदेशों में भी है। इसका खुलासा हाल ही में उत्तराखंड पुलिस की एक स्पेशल टास्क फोर्स के जरिए किया गया। बता दें, इस पुलिस के हाथ जो है एक ऐसा गिरोह लगा है जिसके ठगों ने कई घटनाओं को अंजाम दिया है। गिरफ्तार किए गए साइबर अपराधियों से मिली जानकारी के आधार पर अब राज्य पुलिस ने ठगी के इस मक्कड़ जाल को नेस्तनाबूद करने के लिए अमेरिका की जांच agency federal bureau of investigation यानी एफबीआई से मदद मांगी है। राज्य पुलिस एसटीएफ इस बाबत एक खत संबंधी विदेश जांच एजेंसी को लिखने की बात भी बना, बनाती है। इसी बीच आपको बता दें कि दरअसल एफबीआई के पास उत्तराखंड पुलिस को जाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि ऑनलाइन साइबर ठगी में गिरफ्तार किए गए ये जो ठग हैं, इन्होंने कबूल कर लिया है कि वो अमेरिका में मौजूद कुछ साइबर ठगों की मदद लेते थे। ऐसे में अमेरिकी ठग ही इन जालसाजों को अपने देश के संभवित शिकार यानी कि इस ठग कंपनी के जाल में फंसने के लायक शख्स की तलाश करके इन ठगों को देते थे। और उसके बाद उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में मौजूद ये ऑनलाइन ठगी के इस कंट्रोल रूम में साइबर अपराधी उन सभी अनजान लोगों को डरा धमकाकर मोटी रकम ऐंठने के लिए सक्रिय हो जाते थे। आपको बता दें कि उत्तराखंड एसटीएफ के अधिकारियों ने यह भी बताया है कि ये ठग कंपनी पुलिस से बचने के लिए खुद के रहने पर भी अंधाधुंध खर्चा करती थी। ऐसे में मसलन साइबर ठगों ने देहरादून के पैसिफिक हिल्स इलाके में करीब पैंतीस हजार रुपए महीने किराए पर एक अपार्टमेंट भी ले रखा था। ऐसे में इसमें सिर्फ गैंग के मास्टरमाइंड यानी सरगना की कैटेगरी में आने वाले लोग और खुद को बॉस कहलाने वाले ठग ही रहते थे, जबकि बाकी ठगों को रहने के लिए इंपीरियल हाइट्स राजपुर रोड जैसी पॉश इलाके में एक पूरी इमारत ही किराए पर ले ली गई थी। बता दें कि इस इमारत का मासिक किराया करीब एक लाख बीस हजार रुपए था।
और उत्तराखंड में मौसम का मिजाज बदल रहा है। राजधानी देहरादून समेत प्रदेश के कई इलाकों में शुक्रवार देर रात से ही बारिश हो रही है। ऐसे में शनिवार सुबह को भी बारिश हुई, लेकिन वो कुछ देर बाद थम गई। वहीं कुमाऊं के सभी जिलों में बादल छाए हुए हैं और उधर गढ़वाल में भी बारिश के बाद मौसम सुहावना बना हुआ है। वहीं आपको बता दें कि मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक शनिवार को भी अधिकतम तापमान 34 डिग्री के आसपास रह सकता है और अगले 24 घंटे में देहरादून, नैनीताल, अल्मोड़ा, चंपावत जैसे जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश देखने को मिल सकती है। साथ ही आपको बता दें कि राजधानी दून और आसपास के इलाकों में शुक्रवार को अधिकतम तापमान 34.6 डिग्री पहुंचने से लोगों को जबरदस्त गर्मी का सामना करना पड़ा। मौसम विभाग के मुताबिक अधिकतम तापमान में सामान्य से 4 डिग्री की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। चटक धूप से दिन की शुरुआत हुई, हालांकि कुछ देर बाद बादल छा गए, लेकिन दिन चढ़ने के साथ ही बादल छट गए और लोगों को जबरदस्त गर्मी का सामना करना पड़ा। पिछले दिनों झमाझम बारिश होने से तापमान 30 डिग्री के नीचे चला गया था।